नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel A Aracademy में। तो दोस्तों, ये आज हमारा लास्ट चैप्टर है, लास्ट वीडियो है हमारा प्लांट पैथोलॉजी का, नेमराज सुंडा बुक से, और प्लांट पैथोलॉजी आज से कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद से हम नया सब्जेक्ट चालू करने वाले हैं, स्टैट और एक्सटेंशन चालू करेंगे। तो दोस्तों, बहुत बहुत ध्यान देकर आपको पढ़ना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है। पहले भी बताया, कई बार बताया, एक बार फिर से बता रहे हैं आपको। तो दोस्तों, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। जो भी हमारे चैनल से नए जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे नए नए वीडियो का। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं, और वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए, आज जो पहली क्रॉप है वो है हमारी Tomato, और जो पहली डिजीज है वो है late blight and early blight. तो इसके बारे में हमने डिटेल में पोटैटो की क्रॉप में डिस्कस किया था, लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट। तो ये डिजीज़ सेम ही है, जैसे पोटैटो में इन्फेक्शन होता है वैसे ही इसमें भी इन्फेक्शन होता है। लेट ब्लाइट में क्या होता है कि लेट इसका इन्फेक्शन होता है और ज़्यादा इन्फेक्शन होने पर पूरी क्रॉप में ब्लाइट हो जाती है, झुलस जाती है, इसलिए इसे ब्लाइट के नाम से जाना जाता है। इसी तरह ये Tomato में भी होता है। तो late blight and early blight ये फंगल डिजीज है, इनके पैथोजन भी सेम है। तो आप पोटैटो की क्रॉप को देख लीजिएगा। और burnt like appearance on leaves, तो इसमें क्या होता है, जैसे लीव्स झुलस गई हो, जल गई हो, ऐसा अपीयरेंस होता है। इसके लिए वही सेम मैनेजमेंट भी है कि स्प्रे ऑफ कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और स्प्रे बैक्टीरियोमाइसिन। नेक्स्ट जो डिजीज है वो है लीफ कर्ल। तो लीफ कर्ल जो डिजीज है वो वायरल डिजीज है, वायरस के द्वारा होती है, और ये जो ट्रांसमिट होती है वो वाइट फ्लाई के द्वारा ट्रांसमिट होती है। इसके मैनेजमेंट के लिए क्या करते हैं, एसीफेट डेढ़ एम एल पर लीटर की दर से यूज करते हैं, या तो फिर एसिटामिप्रिड का यूज करते हैं, किसकी, साठ ग्राम एक्टिव इंग्रेडिएंट पर हेक्टेयर की रेट से। नेक्स्ट जो डिजीज है Tomato की वो है ब्लॉसम एंड रॉट, और ये होती है कैल्शियम की डिफिशियंसी, बहुत इंपॉर्टेंट डिजीज है, पूछा जाता है, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर ये कह सकते हैं इसको। तो ब्लॉसम एंड रॉट जो होता है वो होता है कैल्शियम की डिफिशियंसी। नेक्स्ट है फ्रूट क्रैकिंग, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और फ्रूट क्रैकिंग आपको जिसमें भी देखने को मिलेगी, किसी भी फ्रूट क्रॉप में, किसी भी वेजिटेबल में होता है अगर, तो वो फ्रूट क्रैकिंग का जो मेन कारण होता है वो होता है बोरॉन की डिफिशियंसी। तो फ्रूट्स क्रॉप के लिए फ्रूट क्रैकिंग को रोकने के लिए आपको बोरान की कमी को पूरा करना होगा, और बोरान से आपको छिड़काव करते रहना होगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो क्रॉप है वो है Brinjal की, और Brinjal की जो मेन डिजीज है वो है फोमोप्सिस ब्लाइट, या जिसे कहते हैं फ्रूट रॉट। बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज है। फ्रूट रॉट है मीन जो उसका मेन इकोनॉमिक पार्ट है हमारा Brinjal का फ्रूट है, और फ्रूट ही रॉट हो जाते हैं, फ्रूट में ही सड़न हो जाएगी तो फिर क्रॉप में बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। बहुत इंपॉर्टेंट डिजीज है ये और बहुत ही ज़्यादा ये डोमिनेंट हो जाती है जब भी होता है। इसमें क्या होता है, पूरे का पूरा फ्रूट क्या होता है, सड़ जाता है। एक बार जहाँ सड़न चालू हुई तो दूसरे प्लांट में भी इन्फेक्शन चालू हो जाता है। तो ये होता है फोमोप्सिस वेक्सान के वेक्सान नाम का पैथोजन होता है, उससे बहुत ज़्यादा ये पूछा जाता है ये पैथोजन कि फोमोप्सिस ब्लाइटिया जिसे फ्रूट रॉट भी कहते हैं Brinjal में किसके द्वारा होता है। Soft and watery soaked on fruit, blight on foliage, fruit rot. तो आपने देखा होगा, नॉर्मली देखा होगा, अगर आपने Brinjal देखते होंगे तो अगर आपने सड़ा हुआ Brinjal देखा होगा उसमें क्या होता है कि ब्राउन पैचेस बनते हैं, ब्राउन राउंड बनता जाता है और फिर उसके बाद वो धीरे धीरे बड़ा होता जाता है और जि-, जितना बड़ा होता जाएगा उतना पोर्शन वो क्या होता होगा, रॉट होता जाएगा। वही हमारा फोमोप्सिस ब्लाइट कहलाता है या फोमोप्सिस रॉट कहलाता है। सीड ट्रीट विद कार्बेंडाजिम, इसके लिए क्या करते हैं, कार्बेंडाजिम से सीड को ट्रीट करते हैं या फिर बाविस्टिन का स्प्रे करते हैं। नेक्स्ट है लिटिल लीफ ऑफ Brinjal, ये पूछा जाता है इसका पैथोजन कौन है, वो है माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट है हमारी क्रॉप Chilli. Chilli के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है डैम्पिंग ऑफ। डैम्पिंग ऑफ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये होती है पिथियम अफेनिडर्मेटम के द्वारा से और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज है। इसमें क्या होता है कि जब हम नर्सरी तैयार करते हैं तो जहाँ से प्लांट जर्मिनेट करता है, मीन्स उसका जो ऊपरी पोर्शन जैसे ही वो मिट्टी के बाहर आता है तो वहाँ से क्या होता है कि वो गल जाता है और प्लांट पूरा गिर जाता है। जो छोटे-छोटे प्लांट होते हैं तो मीन्स नर्सरी पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट डिजीज़ है, फंगल डिजीज़ है और जो डैम्पिंग ऑफ का हमारा कॉज है वो है पिथियम। नेक्स्ट है एंथ्रेक्नोज या राइप रॉट डाई बैग, जिसे डाई बैग भी कहते हैं, इसका जो कारण है वो है कोलेटोट्राइकम कैप्सिकी। नेक्स्ट है लीफ कर्ल, जो कि वायरल डिजीज है। इसमें क्या होता है, डाउनवर्ड कपिंग हो जाती है, कर्लिंग ऑफ लीव्स। लीव्स क्या होती हैं, करली हो जाती हैं और नीचे की ओर मुड़कर एक प्रकार से कप लाइक स्ट्रक्चर बना देती हैं, करली लीव्स हो जाती हैं हमारी। और ये जो ट्रांसमिट होता है वो होता है थ्रिप्स के द्वारा और एफिड्स के द्वारा। इसके मैनेजमेंट के लिए सीड ट्रीटमेंट करते हैं किससे, एसिटामिप्रिड से या फिर स्प्रे ऑफ एसीफेट, एसीफेट का स्प्रे करते हैं। नेक्स्ट है हमारी क्रॉप क्रूसीफर। तो क्रूसीफर में जो भी क्रॉप आती है हमारी, मस्टर्ड हो गया या तो फिर कैबेज वगैरह, ऐसी जो भी क्रॉप आती हैं क्रूसीफर की, वो सारी की सारी में जो भी मेन डिजीज है वो है सबसे पहली white blister, same as mustard. तो मस्टर्ड में जैसी होती है ब्लिस्टर वैसी ही पूरे उसमें होती है क्रॉस में। नेक्स्ट है ब्राउनिंग ऑफ कॉलीफ्लावर। तो ब्राउनिंग ऑफ कॉलीफ्लावर होता है बोरान की डिफिशियंसी से। और इसमें क्या होता है कि ब्राउन कर्ड, कर्ड जो होते हैं, जो फल मीन्स एक प्रकार से जो हमारा इकोनॉमिक पार्ट होता है, कंजम्पशन वाला पार्ट होता है, जो कर्ड कहलाता है कॉलीफ्लावर में, वो कैसा हो जाता है, ब्राउन हो जाता है और स्टेम जो होता है वो हॉलो या फिर खोखला हो जाता है, हॉलो स्टेम जैसे कहते हैं। इसके लिए क्या करते हैं, बोरेक्स का छिड़काव करते हैं at the rate of ten to fifteen K G per hectare की रेट से। व्हिपटेल ऑफ कॉलीफ्लावर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डिजीज है, कॉलीफ्लावर की बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो ये किसके द्वारा होता है, मॉलिब्डेनम की डिफिशियंसी से। इसमें क्या होता है, thick green and leathery leaf and no curd formation. तो इसमें क्या होता है कि जो लीव्स होती हैं वो मोटी हो जाती हैं और बहुत ज़्यादा ग्रीन हो जाती हैं और इसमें क्या होता है कि जो कर्ड फॉर्मेशन होता है, जो कंजम्पशन वाला पार्ट होता है, जो हम कॉलीफ्लावर में खाते हैं जिसे हम कर्ड कहते हैं, उसका फॉर्मेशन नहीं होता है। और इसके लिए क्या करते हैं, apply one to two kilogram sodium और एल्यूमिनियम मॉलिब्डेट। तो इसकी जो डिफिशियंसी होती है मॉलिब्डेनम की, उसको पूरा करने के लिए एक से दो किलोग्राम सोडियम और एल्यूमिनियम मॉलिब्डेट का छिड़काव करते हैं। नेक्स्ट है हमारी क्लब रूट, जिसे हम फिंगर एंड टो डिजीज भी कहते हैं। ये होता है प्लाज्मोडिफोरा ब्रेसिकी के द्वारा और इसमें क्या होता है, फॉर्म्ड क्लब शेप्ड रूट। इसमें क्या होता है, क्लब शेप के रूट्स बन जाते हैं। नेक्स्ट है हमारी क्रॉप बनाना, और बनाना के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज है वो है पनामा बिल्ट। इसका पैथोजन हमेशा पूछा जाता है, जो कि होता है फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरियम वैरायटी क्यूबेंस। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पैथोजन है ये। इसके बाद है बंची टॉप, जो कि वायरस के द्वारा होता है, ये भी बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। और इसका जो वेक्टर है वो है एफिड, और वो बनाना एफिड जो कि कहलाता है पेंटालोनिया नाइग्रोनरोसा। तो ये दोनों तीनों क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बनाना के लिए। नेक्स्ट है हमारी क्रॉप Citrus क्रॉप, और Citrus में जो सबसे इंपॉर्टेंट डिजीज पहली डिजीज है वो है Citrus कैंकर। Citrus कैंकर होता है हमारा जेंथोमोनास कैम्पेस्ट्रिस पीवी सिट्री। तो ये जो पैथोजन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। इसमें क्या होता है, small brown corky outgrowth on leaves, twigs and fruits. तो आपने देखा होगा कॉर्की एक प्रकार से जिसे कहते हैं खुरदरा, तो लीव्स में, ट्विक्स में और फ्रूट्स में एक प्रकार से खुरदरे छोटे छोटे पैचेस बन जाते हैं, कॉर्की पैचेस जिन्हें कहते हैं। आपने देखा होगा अगर कहीं डिजीज प्लांट देखा होगा या डिजीज फ्रूट भी देखा होगा, आपने नींबू देखा होगा, जनरली मार्केट में भी मिलते हैं, तो उनमें क्या होते हैं, ब्राउन कॉर्की स्ट्रक्चर आपने देखा होगा, वो हमारा Citrus कैंकर कहलाता है। नेक्स्ट जो डिजीज है वो है डाईबैक या विदर टिप, तो ये होता है कोलेटोट्राइकम ग्लोस्पोरॉइड्स के द्वारा। नेक्स्ट है गमोसिस। गमोसिस होता है फाइटोप्थोरा पाल्मी वोरा के द्वारा। इसमें क्या होता है, ruptured length wise bark and exudes gum. तो इसमें क्या होता है, जो स्टेम होता है उसकी जो बार्क होती है वो क्या होती है, रप्चर्ड हो जाती है, मीन्स फट जाती, क्रैकिंग हो जाती है उसमें, और उससे क्या होता है, गम लाइक आपको सॉल्यूशन बाहर देखने को मिलेगा। जैसे बबूल में आपने देखा होगा कि उससे गम निकलती है जिसे कंजम्पशन भी किया जाता है, उसी तरह इससे भी गम निकलेगी, लेकिन इसका कंजम्पशन नहीं किया जाता। नेक्स्ट है हमारी ग्रीनिंग डिजीज, जो कि होता है कैंडिडेटस लिब्रोबैक्टर के द्वारा।
A gram negative walled phloem colonizing bacteria. तो ये जो बैक्टीरिया होता है वो ग्राम नेगेटिव होता है और फ्लोएम कॉलोनाइजिंग बैक्टीरिया है responsible for the destructive citrus greening disease, जो कि Citrus ग्रीनिंग डिजीज करता है, earlier known as mycoplasma disease, जो कि पहले माइकोप्लाज्मा डिजीज के नाम से जानी जाती थी। In China called as citrus huanglong bing, तो इसे चाइना में क्या कहते हैं? Citrus हुआंगलोंग बिंग और येलो ड्रैगन डिजीज, जिसे येलो ड्रैगन डिजीज भी कहते हैं, कहाँ पर? चाइना में। Transmitted by vector Asian citrus psylla, तो जो एशियन Citrus पाइला होता है उसके द्वारा ही इसका ट्रांसमिशन होता है, जो कि कहलाता है Diaphorina curl. Drench with tetracycline, तो इसके मैनेजमेंट के लिए क्या करते हैं? टेट्रासाइक्लिन से जो है सॉइल की ड्रेंचिंग करते हैं एट the rate of 500 ppm, 500 ppm की रेट से। नेक्स्ट है हमारी ट्रिस्टेटा ट्रिस्टेटा डिजीज, जो कि एक वायरल डिजीज है और इसका जो वेक्टर होता है वो होता है टॉक्सोप्टेरा सिट्रीसिडा। तो दोस्तों ये आज का लेक्चर यहीं ख़त्म हुआ और पैथोलॉजी आज से ख़त्म हो चुकी है। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपके लिए वीडियो हेल्पफुल होगी और सभी आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए और सबसे सब्सक्राइब करने के लिए कहिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।